तो दोस्तों, क्या आपको भी लगता है कि आप ब्लॉगिंग के लिए late ho gye hain और आपको लगता है कि जिन लोगों को इसका एडवांटेज लेना था वो ले चुके हैं और अब क्योंकि सारा मटेरियल गूगल के पास है, सारा कुछ तो सर्च करने पे आ ही जाता है, तो हम late हो चुके हैं, अब हम उतना लाभ नहीं ले पाएंगे। तो ये video पूरा देखिए, आपके बहुत काम आएगा। तो चलिए अब ये video शुरू करते हैं। उससे पहले मैं आपको बता देता हूँ, यदि आपकी कोई भी क्वेरी है, कोई भी क्वेश्चन है, कोई भी मदद आपको चाहिए तो आप HindiTechie डॉट कॉम पे कभी भी जा सकते हैं। ये फ्री फोरम है और इसमें आप जाके कोई भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं, कोई भी हेल्प ले सकते हैं और आप बिल्कुल भी संकोच मत करिए किसी भी प्रकार का क्वेश्चन पूछने में। ब्लॉगिंग से रिलेटेड आप कोई भी सवाल कर सकते हैं और उसका हम पूरा कोशिश करेंगे कि आपको जवाब दिया जाए, आपकी जितनी हेल्प हो सके हम करने का प्रयास करेंगे। और यहाँ पे एक SEO टूल भी है जिसमें आप चेक कर सकते हैं अपनी वेबसाइट की परफॉर्मेंस, आपका क्या, अ, SEO में आप कोई गलती कर रहे हैं क्या। और इसके अलावा मेरा ब्लॉग भी है तो वो भी जाके आप पढ़ सकते हैं। तो चलिए अभी ये शुरू करते हैं video. तो सबसे पहले, क्या ब्लॉगिंग बहुत कठिन हो गई है? जहाँ तक कठिन होने की बात है तो कोई भी जो अच्छी चीज़ होती है, कोई भी जो बड़ी चीज़ आपको अचीव करनी होती है लाइफ में, वो बहुत आसान नहीं होती। चाहे वो इंजीनियरिंग हो, डॉक्टरी हो, गवर्नमेंट जॉब पाना हो, आईएएस बनना हो, आईपीएस बनना हो, पीसीएस की परीक्षा क्वालिफाई करनी हो, या कोई भी, अ, एंट्रेंस एग्ज़ाम क्वालिफाई करना हो, जो, और जो चीज़ें आसान होती हैं वो बड़ी नहीं होती। तो कोई भी बड़ी चीज़ अचीव करने के लिए आपको मेहनत तो करनी ही पड़ेगी। हाँ, ब्लॉगिंग कठिन है, आपको लगता है समय इसमें आपको छः से सात महीने रिजल्ट्स देखने में लग सकते हैं, आपको उससे भी ज़्यादा समय सफल होने में लग सकता है, बिल्कुल लगेगा। और बाकी फील्ड में देख लीजिए, आप किसी भी फील्ड में जाते हैं, पढ़ाई करते हैं, ढेर सारी पैसा भी खर्च करते हैं, एफर्ट्स भी खर्च करते हैं, आठ आठ दस दस घंटे भी देते हैं, तब जाके आपको सफलता मिलती है। और यहाँ भी वैसे ही कुछ पैटर्न देखने को मिलता है। ब्लॉगिंग में भी अगर सामान्य तौर पे देखा जाए तो कोई भी वो व्यक्ति जो प्रतिदिन तीन से चार घंटे पाँच घंटे अपने ब्लॉग को दे और एक साल तक लगातार देता रहे तो उसकी लगभग लगभग सफलता तय है, क्योंकि वो बहुत सारी चीज़ें जान जाएगा और लोगों से बहुत अच्छा कंटेंट बनाने लगेगा और बहुत कुछ वो सीख जाएगा। और एक साल के अंदर अंदर मेरा पूरा ऐसा अनुमान है कि एक साल के अंदर अंदर वो सफल होने लगेगा। तो यहाँ अगर सफल होना है तो आपको बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। अगला, आप लोग सोचते हैं कि सारा कुछ तो पहले से इंटरनेट पे है। अब आप ये बताइए कि सारा कुछ जब इंटरनेट पे है और आप, अ, डेली सर्च भी करते हैं और आपकी नीड अभी तक ख़त्म नहीं हुई है, ठीक है। अब एक और चीज़ कर लेते हैं हम, एक एक्सपेरिमेंट आप दिमाग में सोचिए कि दो साल के लिए हम क्या करें कि इंटरनेट पे भैया कोई नया कंटेंट मत बनाओ, तब अब दो साल बाद जब आप कंटेंट को देखेंगे ना तो आपको लगेगा यार ये तो बहुत पुराना हो चुका है। क्यों जानते हैं? क्योंकि परिवर्तन लगातार होता रहता है, चीज़ों को सीखने का तरीका लगातार बदलता रहता है, लोगों की सोच बदलती रहती है, नई नई पीढ़ी आती रहती है, वो नई चीज़ सीखती है, नई तरीके से सीखती है। ढेर सारे परिवर्तन हर साल आप किताबों में देखते होंगे, ढेर सारे परिवर्तन आप इंटरनेट पे देखते होंगे लिखे हुए कंटेंट में, ढेर सारे परिवर्तन आप देखते होंगे टीवी सीरियल्स में, आप ढेर सारे परिवर्तन मोबाइल फ़ोन्स में देखते हैं। आप हर चीज़ में नयापन चाहिए होता है लोगों को, ऐसे ही कंटेंट में भी लोगों को नयापन चाहिए होता है। तो ये जो है इंटरनेट पे सारा कुछ पहले से ही है, ये बेकार की बात है, क्योंकि नया नया कंटेंट डेली आते रहेगा और नए कंटेंट की नीड हमें हमेशा रहेगी। अगला टॉपिक जो है, अब तो सब यूट्यूब देखते हैं। अब यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ डिटेल में। दो तरह के विजिटर होते हैं, एक होते हैं गोल ओरिएंटेड विजिटर और एक होते हैं अनइंटेंशनल विजिटर। जो गोल ओरिएंटेड विजिटर होते हैं वो कोई स्पेसिफिक चीज़ ढूंढ रहे होते हैं, उनको पता होता है कि उनको क्या चीज़ ढूंढनी है और वो इंटरनेट पे सर्च करके जब आते हैं तो वो प्रेफर करते हैं ब्लॉग पे जाना, क्योंकि वो एक बार में जो इन्फॉर्मेशन उनको चाहिए होती है वो उठा लेते हैं। दूसरे होते हैं अनइंटेंशनल विजिटर, जो विजिटर ये सोच के नहीं आते इंटरनेट पे कि हमको क्या देखना है, क्या सर्च करना है, वो मनोरंजन करने के उद्देश्य से आते हैं, तो वो मोस्टली प्रेफर करते हैं यूट्यूब। अब यहाँ पे दोनों चीज़ों में विजिटर अवेलेबल हैं। हाँ, खपत बड़ी है यूट्यूब की, यानी कि वीडियो की खपत बड़ी है, तो उसे आप ब्लॉग में भी लगा सकते हैं। जिन ब्लॉग पोस्ट में यूट्यूब वीडियो होता है या किसी भी तरह का वीडियो होता है, उसके सर्च में आने के चांसेस और ज़्यादा बढ़ जाते हैं। ये बात बिल्कुल सही है, क्योंकि जब वीडियो उस पोस्ट पे व्यक्ति आके देखता है तो ज़्यादा समय बिताता है, जिस वजह से उसकी रैंकिंग ऑटोमेटिकली बढ़नी शुरू हो जाती है। इसके बाद एक चीज़ और कि जो भी पढ़ने वाले लोग हैं, जो सीखने वाले लोग हैं, जो ज्ञान के भूखे हैं ख़ास तौर पे, वो हमेशा ब्लॉग पे आना पसंद करते हैं, क्योंकि पढ़ाई जो है वो एक एक्टिव चीज़ है, ना कि पैसिव। अब जहाँ वॉचिंग वीडियो और रीडिंग की बात आती है तो पढ़ने वाले जो सीखने वाले हैं वो रीडिंग प्रेफर करते हैं। अगर ऐसा नहीं होता तो पूरी दुनिया की यूनिवर्सिटी जो हैं सारी किताबें हटा के, सारे कुछ हटा के, ये पीडीएफ वगैरह हटा के सिर्फ आपको वीडियो दिखाते और आप उससे सीख जाते। अगला, ब्लॉगिंग में कितनी संभावनाएं हैं। अब आपको लगता होगा ब्लॉगिंग में यार कितनी संभावनाएं हैं। यदि आप देखें, पीछे वाला डेटा भी उठा के देखें या जो वास्तविकता में सीरियस ब्लॉगिंग कर रहे हैं उनका भी देखें, जिन्होंने लगातार बहुत समय दिया है, इसको पैशन दिया है और अपना जो नॉलेज है वो रखा है, रिसर्च किया है, बहुत मेहनत किया है, तो उन लोगों ने पैसा भी कमाया है और नाम भी कमाया है। ऐसी बात नहीं है। और आगे भी इसमें बहुत पोटेंशियल है। और मेरे पास ऐसे कई एग्जाम्पल हैं जिन्होंने सरकारी नौकरी छोड़ के ब्लॉगिंग शुरू करी है।
मतलब ब्लॉगिंग धीरे धीरे कर रहे थे, फिर सरकारी नौकरी छोड़ दी और ब्लॉगिंग कर रहे हैं। तो इस तरह के भी एग्जाम्पल मेरे पास हैं जिन्हें मैं पर्सनली जानता हूँ। अब आखिर मैं बस ये बोलना चाहूँगा कि आप जिसमें भी अच्छे हैं ना, जी जान से उसमें जुटे रहिए। हो सकता है कि आप कोई और काम भी कर रहे हो, पढ़ाई कर रहे हो, हो सकता है, या कोई नौकरी कर रहे हो, कोई दिक्कत नहीं है, साथ में साइड में आप कर सकते हैं। शाम में एक दो घंटा इसको देते रहिए ब्लॉगिंग को, और जब आपको कामयाबी मिलना शुरू हो जाए तो और ज़्यादा समय दीजिए, और ज़्यादा समय दीजिए, फिर और ज़्यादा कामयाबी मिल जाएगी। उसके बाद आप सोच सकते हैं कि स्विच करना है कि नहीं, या छोड़नी है ब्लॉगिंग तो छोड़ भी सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और यकीन मानिए, अगर आप लगातार लगे रहते हैं बिना थके, तो कोई भी क्षेत्र हो, ये तो ब्लॉगिंग है, कोई भी क्षेत्र हो, कुछ भी आप कर सकते हैं, कोई भी व्यक्ति कुछ भी कर सकता है, बस लगातार लगे रहने की आवश्यकता होती है। और जहाँ तक ब्लॉगिंग में आ, बात है कि late ho gye आप, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हमेशा नए कंटेंट की डिमांड आती रहेगी और सप्लाई भी होता रहेगा। और जहाँ तक हिंदी में बात है तो हिंदी में तो सप्लाई भी कम है कंटेंट की। तो फिलहाल दोस्तों इस video में इतना ही। यदि video पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिएगा, और यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर दीजिएगा और बेल आइकन भी दबा दीजिएगा। और कोई सवाल हो तो प्लीज़ यहाँ भी पूछ सकते हैं और HindiTechie डॉट कॉम पर भी जाके पूछ सकते हैं। video देखने के लिए धन्यवाद।